तीस लोगों को मार कर खा गई यह कपल इंसानी मास्का बनाते थे अचार रूप में एक कपल के बारे में चोका देने वादा खुलासा हुआ है यह कपल इंसानों का मर्डर करने के बार मीट घर में रखते थे और यह मीट को बड़े प्रिजर में इस्टोर कर लेते थे और इसे कई दिनों तक खाते थे 18 साल से जेल में बन इस कपल ने 30 लोगों की हत्या कर उनका मास्क खाने का जुन्द कबुल किया है इस कपल को 1999 में गिरापतार किया गया था जब इनके घर की तलासी ली गई तो उनके घर से 8 लोगों की बोड़ी मिली थी आरोप्यों को इंसानी मास्क खाने की भूग इतनी थी कि उन्होंने इंसानी मास्का अचार भी बना रखा था पुलिस की जाच से सामने आया की नातालिया पेसे से नर्स थी 1999 में एक महिला के गुम होने की पुलिस को सिकायर मिली थी और इसी दोरान कई और लोगों ने भी गुम होने के मामले सामने आये पुलीस की पूस्ताच और जाच के बाद नातालिया सक्के गेरे में आ गई थी और जब पुलीस ने नातालिया के गर छापा मारी की थी तो पुलीस और किचिन से इंसानी मास मिला था और पुलीस को मास काटने के औजार भी बरामत किये थे पुलीस ने दोनों को हत्याओं के जुरूम में अरेश्ट कर लिया। पुलीस की हिरासत में रहकर भी उन्होंने अपना जुल्म कबूल नहीं किया था। अब जाकर नातालिया ने ये बास रुकार की है कि उन्होंने करीब 30 लोगों की हत्या कर उनका मास्क खाया था। ये थी SMS रिपोर्ट।